Hello students, welcome to Jarvis Campus. हमने हमारी लास्ट वीडियो में देखा कि कैसे सिल्क रूट के ज़रिए ग्लोबलाइजेशन हो रहा था और ग्लोबलाइजेशन की वजह से कई सारी चीज़ें एक्सचेंज हो रही थी लोगों के बीच में, कई नई नई चीज़ें अलग अलग देशों में पहुंच रही थी। आज हम देखने वाले हैं कि जो ट्रेडर्स एंड ट्रैवलर्स थे, ये जब अलग अलग देशों में जाते थे तो वहाँ पे कल्चर तो एक्सचेंज होता ही था, कल्चर के बारे में तो सीखते ही थे और सिखाते थे, मगर साथ साथ ये लेके जाते थे फूड। एक देश के लोग अपना फूड लेके जाते थे दूसरे देश में, जिसकी वजह से दूसरे देश में भी वो सेम फूड पाया जाने लगा। इसका एग्जाम्पल ले सकते हो आप नूडल्स। नूडल्स की जो ओरिजिन है वो चाइना है, मगर जब चाइनीज़ ट्रैवलर्स यूरोप में गए और वहाँ पे जाके इन्होंने नूडल्स को इंट्रोड्यूस किया तो वहाँ पे नूडल्स का नाम हो गया स्पेगाटी। और ये सेम चीज़ जो पहले अब चाइना में मिलती थी वो थोड़े से वेरिएशंस के साथ अब यूरोप में भी मिल रही है और इसका नाम बदल जाता है। ठीक है, ऐसे कई दूसरे भी एग्जाम्पल्स हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हमें पता है कि जो पास्ता है वो इटालियन डिश है, हम ऐसा मानते हैं, मगर ऐसा नहीं है। सिसिली नाम की जो जगह है इटली में, वहाँ पर जब अरब ट्रेडर्स आए थे तो वो अपने साथ ये पास्ता लाए थे और वहाँ पे कई सारे वेरिएशंस के साथ इटालियन लोग उसको यूज़ करना स्टार्ट कर दिया, उसको खाना स्टार्ट कर दिया। तो लोगों को ऐसा लगा कि जो पास्ता है वो इटालियन डिश है, मगर ऐसा नहीं है। एक्चुअली में पास्ता को किसने इंट्रोड्यूस किया था? बिल्कुल अरब्स ने इंट्रोड्यूस किया था इटली, सिसिली सिटी में। एक और एग्जाम्पल समझो, इंडिया में जो सेवैयाँ होती हैं या वर्मीसिली होती है, ये भी बिल्कुल नूडल्स जैसी हैं। ये चाइना के नूडल्स का इंडियन वर्जन है। ये भी इंडिया चाइनीज़ ट्रैवलर्स के साथ ही आई थी। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि कैसी जो चीज़ें थी, जो फूड्स थे, जो पहले कई किसी दूसरे कंट्रीज़ में थे, अब किसी दूसरे कंट्रीज़ में भी पाए जाते हैं। किसकी वजह से? ग्लोबलाइजेशन की वजह से। अब हमें पता है कि ये जो ट्रैवलर्स थे ये सिल्क रूट के ज़रिए जाते थे, मगर हुआ क्या कि इस सिल्क रूट में प्रॉब्लम आने लगी, अरब कंट्रीज़ में इन्वेंशंस होने लगे, जिसकी वजह से जो सिल्क रूट का यूजेस था वो काफ़ी कम हो गया। अभी सिल्क रूट बंद हो जाएगा तो ट्रेडिंग लोग कैसे करेंगे? यूरोप के लोगों को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगी, इसलिए वहाँ के लोग निकले सी रूट फाइंड करने। सी रूट इंडिया के लिए और चाइना तक के लिए, यानी एशिया के पोर्शन के लिए। और इसमें जो एक बड़ा नाम आता है वो था क्रिस्टोफर कोलंबस का। क्रिस्टोफर कोलंबस इंडिया को ढूंढने निकले थे, मगर ये पहुंच गए अमेरिका। जब ये अमेरिका पहुंचे तो वहाँ पर इन्होंने देखा कि वहाँ के लोग कई ऐसी क्रॉप्स ग्रो कर रहे हैं जो पूरे दुनिया में अभी तक कोई ग्रो नहीं कर रहा था, जैसे कि potato, maize, chillies, sweet potato, tomato. इन सारी क्रॉप्स को उन्होंने देखा कि वो अमेरिका में ग्रो कर रहे हैं। और जहां हमें लगता है कि पोटैटो इंडिया का है तो वहाँ हमें पता हो जाना चाहिए कि पोटैटो कहाँ से आया है, वो आया था अमेरिका से। जब क्रिस्टोफर कोलंबस ने ये देखा, ये जाना कि ये चीज़ें कैसे ग्रो होती हैं, तो उनके साथ साथ ये पूरी दुनिया को पता चल गया कि ये सारी vegetables, potato, chillies, tomato, sweet potato, maize कैसे ग्रो होती हैं और दुनिया के अलग अलग पार्ट में ये ग्रो होने लगी। अब ये चीज़ें यूज़फुल थी, राइट? लोगों को अलग अलग सब्जियों के बारे में पता चल रहा था, उनको अलग अलग न्यूट्रिएंट्स मिलते। एक सेंटेंस दिया गया है कि crops could make difference between life and death. ऐसा क्यों दिया गया है, समझते हैं।
तो यूरोप में जब पोटैटो इंट्रोड्यूस हुआ तो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ग्रो हुआ, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स थे और ये ईजिली यूरोप के एटमॉस्फेयर में ग्रो हो रहा था और ये काफ़ी सस्ता भी था, इसलिए जो यूरोप के लोग थे वो इसको पेट भर भर के खाने लगे, यानी लार्ज अमाउंट में इसको यूज़ करने लगे। और उनके लिए ये अच्छा भी था क्योंकि अब गरीब लोग भी खाना खा सकते थे, उन्हें भी न्यूट्रिएंट्स मिल रहे थे और जिसकी वजह से उनकी जो लाइफ थी वो इंक्रीज़ हो रही थी, लाइफ स्पैन इंक्रीज़ हो रहा था, जो उनके लिए काफ़ी अच्छा था। मगर इसमें प्रॉब्लम क्या हुई कि जो आयरलैंड वाला पोर्शन था या जो आयरिश लोग थे वो एटीन फोर्टीज़ में जब पोटैटो फेमाइन आया तो लोग इतने इंडिपेंडेंट हो गए थे पोटैटो पे कि दूसरी जो वेजिटेबल्स थी वो ग्रो ही नहीं करते थे। तो जैसी पोटैटो की फसल बर्बाद होगी उनके पास खाने के लिए कुछ नहीं रहा और वो उस पोटैटो फेमाइन की वजह से काफ़ी ज़्यादा लोगों की वहाँ पे डेथ हो गई, जिसकी वजह से कहा जाता है कि यूरोप में तो पोटैटोज़ ने लाइफ बचाई थी, मगर आयरलैंड में कई सारे लोगों की जानें ली हुई थी। तो इस तरह से हमने देखा कि कैसे जो पोटैटोज़ थे या दूसरे जो फूड्स थे, स्पैगेटी वगैरह, वो दुनिया के अलग-अलग देशों में पहुँचे। कहीं इन्होंने हेल्प की, कहीं थोड़ी प्रॉब्लम्स भी क्रिएट की, मगर जो मेन चीज़ थी वो ये थी कि अब दुनिया को सी रूट्स के बारे में पता चल गया था। लोग अलग-अलग कंट्रीज़ के लिए सी रूट ढूंढ रहे थे और इसलिए अब बहुत सारी कंट्रीज़ की जो ज़िंदगी थी वो बदलने वाली थी, क्योंकि कई सारे अनजाने लोग उन तक पहुंचने वाले थे। वो कौन थी कंट्रियाँ जिनकी ज़िंदगी बदली या वो कौन से लोग थे जो अलग-अलग देशों में जाके पहुँचे और उनकी ज़िंदगियाँ बदल दी, देखिए नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.